नमस्कार साथियों, फर्स्ट ग्रेड के शैक्षिक प्रबंधन टॉपिक में आज है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय KGBV। इस टॉपिक में हम पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे, इसकी ऑथेंटिक वेबसाइट देखेंगे और इसकी जो pdf है उसमें भी हम देखेंगे और साथ में लास्ट में प्रश्न उत्तर भी देखेंगे। तो 15-20 मिनट में ये टॉपिक आपके कवर हो जाएगा और निश्चित रूप से एक प्रश्न या दो प्रश्न इस टॉपिक में से आते हैं, उसमें इस टॉपिक से या इस वीडियो से बाहर नहीं जाएगा, ऐसा विश्वास है। तो इसकी जो स्थापना है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की, वो हुई 2004 में, जुलाई 2004। इसका संचालन जो है एसएसए के तहत किया जाता है, सर्व शिक्षा अभियान के तहत, NPEGEL परियोजना के तहत। अब ये NPEGEL क्या है, इसके लिए मैंने एसएसए का वीडियो बना रखा है, उसको आप देखें। यहाँ पे हम बात करें तो national programme of education, national programme of education for girls elementary level, यानी कि जो एलिमेंट्री लेवल के जो बालिकाएं हैं उनके लिए ये एक प्रोग्राम है। उसी के तहत जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय इनकी स्थापना की गई है। भारत में कुल KGBV 3609 है, जिसमें 3,64,000 बालिकाएं <coughs> अध्ययनरत है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के 33 जिलों में कुल 200 विद्यालय है, ये आपको ध्यान रखना है। राजस्थान में कुल 200 विद्यालय है, जिसमें 186 जो विद्यालय है वो पिछड़े ब्लॉक्स में है, ब्लॉक्स यानी विकास खंड, और जो 14 विद्यालय हैं वो अल्पसंख्यक क्षेत्र में है। अल्पसंख्यक बहुल का मतलब जिस क्षेत्र में 20% अल्पसंख्यक है। मान लीजिए 1 लाख की आबादी है, उसमें अगर 20,000 अल्पसंख्यक है तो वह जो क्षेत्र है वहाँ पे कस्तूरबा गांधी की बालिका विद्यालय की स्थापना होगी। तो ऐसे पूरे राजस्थान में 14 विद्यालय है। अल्पसंख्यक में कौन आते हैं आपको पता होगा, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, उसके अलावा जैन है, बौद्ध है और पारसी है। तो ये जिस क्षेत्र में अगर 20% भी है इनकी आबादी तो वहाँ KGBV होगा। तो 14 तो ऐसे हो गए और 186 हो गए पिछड़े ब्लॉक्स में।
ये जो पिछड़े ब्लॉक्स है, इनकी क्या परिभाषा है? पिछड़े ब्लॉक्स उनको माना गया है जहाँ की ग्रामीण महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता दर से कम है और जेंडर गैप यानी पुरुष साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर के बीच में अंतर बहुत ज़्यादा है, यानी 20 प्रतिशत से भी अधिक अंतर है। तो ऐसे ब्लॉक्स को पिछड़े ब्लॉक्स माना गया है राजस्थान में और ऐसे एक सौ छियासी ब्लॉक्स है। तो एक सौ छियासी विद्यालय वो हो गए और चौदह ये हो गए, बराबर कुल 200 KGBV राजस्थान के 33 जिलों में संचालित है। मैं सुजानगढ़ से हूँ और हमारे यहाँ भी एक KGBV चलता है। इनमें जो अध्ययन है वो कक्षा छः से आठ तक के लिए होता था पहले, मगर 2011-12 से इनमें जो अध्ययन है वो नौ से बारह तक भी होने लग गया है। यानी पहले ये केवल उच्च प्राथमिक स्तर पर थे और अब ये उच्च माध्यमिक स्तर पर भी विद्यालय बन गए हैं, अर्थात एक से बारह तक। अब इनमें जो एक से पाँच तक का एडमिशन है वो इसमें सामान्यतः नहीं लिया जाता, कक्षा छः से ही पढ़ाई होती है। अब कोई बालिका जैसे दस साल की हो गई है, उसने पहले कोई स्कूल नहीं पढ़ा है, तो उसका क्या करेंगे? तो आयु के आधार पर इसमें प्रवेश दिया जा सकता है। और कक्षा एक से लेके पाँच तक का जो कोर्स है वह पाँच चरणों में कंडेंस्ड कोर्स उसको बोलते हैं। पाँच चरणों में उसको पास करवा के, जैसे अतिरिक्त कक्षाएँ लेके, और उसको कक्षा छः के स्तर तक लाया जाता है उस बालिका को, और उसको फिर छः में प्रवेश दिया जाता है। तो कहने का मतलब कि कक्षा छः से लेके ये सामान्यतः प्रारंभ होती है। भारत में KGBV के तीन मॉडल चलते हैं, model first, model second, model third. Rajasthan में केवल दो ही मॉडल है, मॉडल फर्स्ट और मॉडल थर्ड। मॉडल जो एक है या फर्स्ट है उसमें सौ बालिकाएं, सौ छात्रा उसमें की सुविधा होती है। सौ छात्राएं जो है वो आवास की सुविधा होती है, रहती है और उसी बिल्डिंग में विद्यालय होता है, यानी वहीं पढ़ाई करेगी और वहीं उन्हीं बिल्डिंग के कैंपस में वो रहेगी। आवासीय विद्यालय होता है ये मॉडल फर्स्ट। मॉडल जो सेकंड है उसमें केवल छात्राओं के रहने की सुविधा होगी, जिसमें पचास छात्राओं की सुविधा होगी। मॉडल जो थर्ड है उसमें पचास छात्राएँ होगी, मगर उनके आवास की सुविधा तो होगी ही, साथ में जो निकट का सरकारी विद्यालय है वहाँ पर उनको पढ़ाया भी जाएगा। तो इस तरह से तीन मॉडल में राजस्थान में केवल दो ही मॉडल चलते हैं। मॉडल फर्स्ट सौ छात्रा वाला आवासीय विद्यालय और मॉडल थर्ड पचास छात्रा वाला आवासीय विद्यालय, मगर विद्यालय उस बिल्डिंग में न चल के पास के सरकारी विद्यालय में छात्राएं पढ़ेगी, सुविधाएं KGBV वाली उनको मिलेगी। राजस्थान में मॉडल फर्स्ट में कुल एक सौ तिरसठ KGBV संचालित है, इसको आप याद रखें एक सौ तिरसठ। और मॉडल थर्ड में सैंतीस KGBV संचालित है, एक सौ तिरसठ प्लस सैंतीस बराबर दो सौ, कुल दो सौ जो KGBV है उसमें मॉडल फर्स्ट में एक सौ तिरसठ, मॉडल थर्ड में सैंतीस, मॉडल टू की स्कूल्स राजस्थान में नहीं है। आयु सीमा जो है सामान्यतः दस प्लस इसमें मानी गई है और चौदह प्लस आयु वर्ग यानी चौदह से ऊपर भी आयु वर्ग की जो ड्रॉप आउट बालिकाएं हैं जो विद्यालय नहीं जा सकी या एक क्लास दो क्लास गई, तीन क्लास गई फिर स्कूल छोड़ दी, या जैसे कोई घुमंतु परिवार है, विभिन्न प्रकार के परिवार है, ऐसी बालिकाएं जो शिक्षा से वंचित रह गई उनको इस विद्यालय में प्रवेश दिया जाता है। आरक्षण की हम बात करें कि कितना आरक्षण है इसमें, तो देखिए ये प्रश्न पिछली एग्जाम्स में आ भी चुका है फर्स्ट ग्रेड में। आरक्षण इसमें जो कुल सीटें हैं उसका पिचहत्तर प्रतिशत, सौ सीटों में सेवेंटी फाइव सीटें जो है वो S C, S T, O B C, S B C और अल्पसंख्यक वर्ग के लिए आरक्षित है और पच्चीस प्रतिशत जो सीटें हैं वो बी पी एल परिवार के लिए है, भले ही वो जनरल का हो या कोई भी हो। अगर इन वर्गों के इतर कुल स्टाफ यहाँ पे नौ का होता है और स्टाफ में जैसे अध्यापिकाएं जो है वो हमेशा डेप्यूटेशन की होती है, अलग से इसमें नहीं आएगी प्रॉपर पोस्ट की, दूसरे विद्यालय से प्रतिनियुक्ति बेस पे आती है। इसकी भी अपनी एक एसएमसी होती है, उस एसएमसी का अध्यक्ष जो है वो अभिभावक होगा। वो अभिभावक हॉस्टल में रहने वाली यानी आवासीय विद्यालय में रहने वाली बालिका का हो सकता है या पास में जो सरकारी विद्यालय है उसका अभिभावक हो सकता है। और इसका जो सचिव है एसएमसी का वो यहाँ पर प्रतिनियुक्त अध्यापिका होगी। एसएमसी का एक वीडियो मैंने अलग से बना रखा है, उसको आप देखें। सौ रुपये प्रति माह है बालिका को खर्चे के लिए दिए जाते हैं, उसके खाते में जमा होते हैं। आजकल तो सीधा डीबीटी सिस्टम है, तो जिससे वह पचास रुपये अपने सामान्य जैसे गतिविधि है उसके लिए मिलते हैं उसको। पच्चीस रुपये उसमें वह पेंटिंग वगैरह के लिए, पच्चीस रुपये व्यक्तिगत आवश्यकताएं, यानी कुल मिला के सौ रुपये उसको खर्चे के लिए अलग से दिए जाते हैं। और एक जैसे योजना आई है एस टी डी आर, इसको भी आप याद रखें, दो हज़ार सात आठ में प्रारंभ हुई।
इसमें बालिकाएं उच्च शिक्षा, जैसे मान लीजिए उसने बारहवीं पास कर ली या आठवीं पास कर ली तो वह आगे पढ़ना चाहती है, तो उसके लिए उसको एक फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी, सावधि जमा राशि उसको उसके अकाउंट में जमा होती है, जिससे वह आगे जाके पढ़ सके। अगर माध्यमिक परीक्षा में उसको 50% अंक से पास होती है तो दो हज़ार रुपये, बारहवीं कक्षा में वह 50% अंक से पास होती है तो चार हज़ार रुपये की उसको एफडी करवाई जाती है। तो देखिए मित्रों, वीडियो अच्छा लग रहा है आपको तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप और भी वीडियो देख सकें। एक वो घंटी वाला जो है वो भी बजा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मेरा जो अभी पिछला वीडियो था, वो जो वीडियो था वो उस पे था मेरा, तो उस जो वीडियो पाठ्य पुस्तक मंडल पर, तो मुझे बड़ी खुशी है कि उसको एक हज़ार व्यू पर एक भी अनलाइक नहीं मिला, करीब 150 लाइक मिले हैं। तो इससे मेरा मनोबल बढ़ता है, गुणवत्ता पे यकीन होता है और अधिक गुणवत्ता के लिए मैं प्रोत्साहित होता हूँ। अब आपको इसकी वेबसाइट का शेयर करवाते हैं, Raj S S A dot N I C dot in website के ऊपर इसके बारे में डिटेल से दिया हुआ है, वो भी आपको स्टडी करवा देते हैं ताकि आपका समय बचे और केवल इस एक वीडियो से ही आपको सारी सामग्री उपलब्ध हो जाए। वीडियो बनाने में करीबन एक से दो घंटे सामग्री जुटाने में, अध्ययन करने में लग जाता है, मगर एक अच्छी सामग्री मिलेगी तो मुझे भी एक बड़ा मंच जो है वो मिलेगा। यानी अगर हज़ारों लोग इस वीडियो को देखते हैं तो मुझे जो मेरी मेहनत का जो फल है वो मैं वसूल समझता हूँ। तो सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए ब्लॉक में और अल्पसंख्यक बाहुल्य शहरी क्षेत्रों में, तो यहाँ आप ध्यान रखें ये ग्रामीण क्षेत्रों में भी है और शहरी क्षेत्रों में भी है। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय संचालित है। इनमें अनुसूचित जाति, जनजाति यानी S C, S T, O B C, minority, सिर पर मेला ढोने वाले परिवारों की बालिकाओं, सेक्स वर्कर परिवार की बालिकाओं, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार की बालिकाओं यानी बीपीएल को उच्च प्राथमिक कक्षाओं छः, सात, आठ में निःशुल्क अध्ययन करती है। आप यहाँ पे ध्यान रखें, इन्हें अध्ययन के साथ साथ समस्त सुविधाएं निःशुल्क उपलब्ध करवाई जाती है।
ये सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत एक सौ छियासी ब्लॉक्स में, विकास खंडों में, जिनमें ग्रामीण महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता दर से कम है और जेंडर गैप यानी पुरुष साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर में अंतर है कितना, 20% से ज़्यादा। मान लीजिए महिला साक्षरता दर 40 और पुरुष 60 है तो वहाँ ऐसे विद्यालय स्थापित किए जाएंगे। राज्य के 14 शहरी क्षेत्र जिनमें 20 अल्पसंख्यक 20% से अधिक निवास करते हैं तो वहाँ 14 अल्पसंख्यक KGBV संचालित है। तो एक सौ छियासी और 14 कुल मिला के 200 KGBV संचालित है, जिनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। मगर ये लैंग्वेज कई बार प्रश्न सीधे यहाँ से बनाए जाते हैं, तो ये लैंग्वेज भी आप देख लीजिए, 2-4 मिनट आपको लगेंगे। उद्देश्य तथा संकल्पना। इन विद्यालयों का उद्देश्य वंचित वर्गों की बालिकाओं को जोड़ना है जो कठिन परिस्थितियों और दुर्गम आवास, यानी ऐसी जगह झुग्गी झोपड़ी, पहाड़ी इलाका, जंगली में किसी भी कारणवश सामाजिक पारिवारिक विद्यालयों में नहीं जा सकी है, जिनकी आयु कक्षा में अध्ययन अन्य बालिकाओं से अधिक हो चुकी है, उन बालिकाओं को KGBV में जोड़ना। प्रश्न कई बार क्या होता है, फैक्ट आता है तो सीधा सीधा आ गया राजस्थान में कुल कितने KGBV है, 200 300, वो हो जाता है। मगर कई बार बड़ा प्रश्न आ जाता है कौन सा उद्देश्य है कौन सा नहीं है, वहाँ ये डिटेल आपके काम आएगी। KGBV में देय निःशुल्क प्रावधान, सभी बालिकाओं को आवास, पुस्तकें, शिक्षण सामग्री, स्कूल यूनिफॉर्म, सर्दियों में स्वेटर, जूते, मोजे, साबुन, तेल, तौलिया, टूथपेस्ट, कंघा, चप्पल, सैनिटरी नैपकिन इत्यादि। प्रतिमाह है 100 रुपये व्यक्तिगत बैंक खाते में जमा दैनिक खर्चों के लिए। प्रदत्त सुविधाएं हैं NIOS मान्यता प्राप्त व्यावसायिक प्रशिक्षण, जैसे प्रशिक्षण में मेहंदी, कसीदाकारी इत्यादि अन्य चीज़ें, कंप्यूटर प्रशिक्षण, शैक्षिक भ्रमण, खेलकूद और निःशुल्क प्रतिमाह स्वास्थ्य जांच, शैक्षिक किशोरी मेले, बालिकाओं को आत्मरक्षा, जूडो, कराटे इत्यादि का प्रशिक्षण। तो ये इसकी वेबसाइट के ऊपर इन्होंने अपना उद्देश्य वगैरह दे रखा है, तो इससे आपको क्लियर हो जाएगा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। अब आपको मैं एक 43 पेज की pdf और दिखाता हूँ, उसमें इसके और भी ज़्यादा बड़ी डिटेल से जानकारी दी हुई है, उसको आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मुख्य मुख्य बातें आ गई है, फिर भी हम 2-4 मिनट इसको देख लेते हैं। और ये आपको वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन नाम लिखा रहता है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो उस pdf को। फिर हम क्वेश्चंस देखेंगे।
तो ये देखिए साथियों, मेरे गूगल ड्राइव में मैंने इसको लोड किया है। राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद का ये परिपत्र है, इसमें पूरी डिटेल जो है वो दी हुई है। 200 KGBV, जिसमें एक सौ तिरसठ ले मॉडल फर्स्ट और एक ये ध्यान रखना आपको सैंतीस मॉडल थर्ड। तो प्रश्न बन सकता है कि राजस्थान में कौन-कौन से मॉडल है। फर्स्ट और थर्ड दो ही मॉडल है। फर्स्ट मॉडल में एक सौ तिरसठ, दूसरे में सैंतीस। ये चर्चा हम पहले कर चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए, मॉडल फर्स्ट में वार्डन सहित पाँच शिक्षिकाएँ और मॉडल थर्ड में वार्डन सहित दो शिक्षिकाएँ होंगी। मैंने जो नौ का स्टाफ बताया उसमें लिपिक, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी सहित है। इसके अलावा हम जल्दी जल्दी देखते हैं। ये जैसे इनके फाइनेंशियल नॉर्म है, ये काम का नहीं है आपके कोई इसमें खास। प्रवेश हेतु पात्रता, इसमें कोई दस्तावेज रिकॉर्ड की आवश्यकता नहीं है, आयु का वगैरह कुछ भी, सीधा उसको एडमिशन दिया जाएगा। इसके अलावा नामांकन की शर्तें हैं, तो ब्रिज कोर्स के माध्यम से कक्षा पाँच उत्तीर्ण हो वो, अगर उत्तीर्ण नहीं भी है तो उसको वो मैंने बताया था कंडेंस्ड कोर्स के द्वारा पाँचवीं वो उत्तीर्ण उसी में करवा देंगे। दस प्लस से चौदह प्लस आयु वर्ग की ड्रॉप आउट बालिकाएं, ये चीज़ आप देख लो। मेला ढोने वाले परिवार की बालिकाएं, सी डब्ल्यू एस एन विशेष आवश्यकता वाली बालिकाएं, एच I V AIDS से ग्रस्त अभिभावकों की बालिकाएं, विशेष परिस्थिति वाली बालिकाएं, बी पी एल परिवार वाली बालिकाएं, मुख्य धारा से अलग परिवार की बालिकाएं, इन सबको प्रवेश दिया जाएगा। KGBV में प्रवेश हेतु पात्रता निर्धारण, तो यही वही बात है, अनुसूचित जाति की बालिकाएं, जनजाति की बालिकाएं, ओबीसी, माइनॉरिटी, सिर पर मेला ढोने वाले, बीपीएल, पलायन कर गए परिवार। ये देखिए आरक्षण, ये प्रश्न आया था पिछली बार, पिचहत्तर प्रतिशत सीटों पर और पच्चीस प्रतिशत पर। ये चीज़ और है काम की, पाँच प्रतिशत सीटों पर विशेष आवश्यकता वाली बालिकाओं को प्रवेश दिया जाना है, इन्हीं में से पाँच प्रतिशत। चौदह KGBV अल्पसंख्यक वर्ग वाले हैं, वहाँ अल्पसंख्यक वर्ग की बालिका नहीं मिलती है तो दूसरों को एडमिशन दे सकते हैं और आरक्षण क्रमशः प्राथमिकता एस सी, एस टी, फिर बी पी एल, फिर ओ बी सी को दी जाएगी। तो प्रश्न देखिए इनमें से बन सकता है, ये गवर्नमेंट के खुद के रूल्स जारी किए गए हैं, तो आपको अगर समय हो तो देख लेना, बाकी मुख्य मुख्य बातें हम अभी देख रहे हैं, दो चार मिनट में अपना पूरा हो जाएगा मुख्य बातें इसकी। इसकी समिति होती है प्रवेश के लिए, तो उसका बीईओ जो है वो अध्यक्ष होता है, बीईओ साहब, ब्लॉक प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी, और एक सदस्य में जो अध्यापिकाएं हैं वो होगी, ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखें। और यहाँ पे मुख्य बात में एक दो बातें और है। ये देखिए बालिकाएँ जो है प्री पेट्री कक्षा यानी कंडेस्ट कोर्स के तहत एक से पाँच की दक्षताओं को मजबूत करने के उपरांत ही कक्षा छः में प्रवेश पा सकेगी। तो कंडेस्ट कोर्स भी उनके लिए चलाया जाता है। पाठ्य पुस्तकें उनको दी जाएगी और ये इस प्रकार से उनका ये है। विद्यालय प्रबंधन समिति यानी एसएमसी भी इनमें होती है और अध्यक्ष वगैरह की मैंने आपको बात कर दी, वो ही सिस्टम रहेगा अभिभावक वाला और सचिव वो रहेगी महिला जो राजकीय विद्यालय की अध्यापिका है, वो सचिव का कार्यभार सौंपा जाएगा उसको। तो आप बोर नहीं होएं, इस थोड़ा सा आप इस पर नज़र डालें। हालांकि ये आपके डाउनलोड आप इसको कर सकते हैं, फुर्सत से भी आप इसको देख सकते हैं, लिंक मैंने इसमें डाल दिया है। तो इस तरह से हम इसमें बाकी वही बातें फिर घुमा फिरा के बताई गई है, बहुत सारे पैरामीटर्स अपने कोई काम के भी नहीं हैं। तो इस तरह से देखिए मित्रों, ये इसका संतुलित आहार की मात्रा, ये भी कोई अपने काम की नहीं है, तो स्कूल चलाते हैं उनके काम की है ये चाय नाश्ता वगैरह। तो तैंतालीस पृष्ठ है इसमें, काफ़ी पृष्ठ है। तो इस तरह से हमने ये देखा KGBV के बारे में। अब कुछ बातें जो रह गई है वो प्रश्नों के माध्यम से हो जाएगी कवर। तो अब हम इनके क्वेश्चंस देखते हैं। ये देखिए, अभिभावक शिक्षक बैठक भी होती है, पीटीए, ये भी इनकी सामान्य विद्यालयों में भी होती है सरकारी, और इसमें भी होती है। प्रथम बैठक अगस्त में, फरवरी, अगस्त, दिसंबर, फरवरी, इस प्रकार से तीन बार जो है ना ये बैठक आयोजित की जाएगी। यहाँ से भी देखिए प्रश्न बन सकता है। और इतनी डिटेल अपने को सामान्यतः है साधारण गाइडों में नहीं मिलती, कुछ अच्छी पुस्तकें उनमें मिल जाती है। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं। इसमें देखिए ये जो रुपए दिए जाते हैं वो तो उन मीटिंग्स में दिए जाएंगे और ये प्रतियोगिताएं आयोजित की जाती हैं। यहाँ पे कोई प्रश्न नहीं बनता, जहाँ प्रश्न बनता है ना वो हमने लगभग इनमें से आत्मरक्षा का प्रशिक्षण दिया जाता है। अब वो पॉइंट डाल देते हैं प्रश्न में, कौन से कथन सत्य है, तो हम सोचते हैं जूडो कराटे, मगर है यहाँ, ध्यान रखना आप लोग। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चंस जहाँ बन सकते हैं, सतत और व्यापक मूल्यांकन ये भी लागू है। ये पिछली बार इसकी फुल फॉर्म आई थी C C E, comprehensive and continue evaluation. तो सतत और व्यापक मूल्यांकन का जो सिस्टम है वो सरकारी विद्यालयों के साथ साथ 200 KGBV में, इक्यावन KGBV में ये प्रक्रिया चालू कर दी गई है। अब ये इक्यावन कौन कौन से हैं इनकी सूची और दे रखी है, हालांकि ये अपने एग्जाम की दृष्टि से काम की नहीं है। तो इस प्रकार से देखिए मित्रों, हमने इसके लगभग जो है पूरी जो ये मॉनिटरिंग सिस्टम होता है, बीओ के द्वारा मॉनिटरिंग की जाती है।
उपयोगिता ये यूसी है इसकी। तो ये अपने कुल जो है इसकी pdf जो है उसके मुख्य पृष्ठ हमने देख लिया, आपको इसको अलग से देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब हम प्रश्न देख लेते हैं। देखिए अब हम प्रश्न देख लेते हैं जिनसे और भी कोई संशय वो दूर हो जाए। भारत में KGBV की स्थापना कब की गई? जुलाई 2004 में। KGBV की स्थापना सर्व शिक्षा अभियान की किस योजना के अंतर्गत की गई? N P E G E L, national programme of ये जो इसमें क्या था ये का education for girls elementary level पे ये जो प्रोग्राम है वो। कक्षा 9 से 12 को KGBV में कब शामिल किया गया? तो बताइए 2011-12। KGBV का संचालन किस समिति द्वारा किया जाता है? एसएमसी। राज्य में अल्पसंख्यकों के लिए कितने KGBV है? याद होंगे आपको एक सौ छियासी प्लस चौदह, यानी इसमें हो जाएंगे चौदह, फोर्टीन। नेक्स्ट, KGBV के बारे में सही नहीं है। क्या सही नहीं है? इनमें केवल 11 से 14 आयु वर्ग की बालिकाओं को प्रवेश नहीं, 14 प्लस भी है। आयु सीमा का इतना कोई नियम नहीं है इसमें कठोर। ग्रामीण शहरी दोनों क्षेत्रों में है, S C S T O B C इनके लिए है। और ये चीज़ और ध्यान रखना उन बालिकाओं के लिए है जिनके आवास की परिधि के 3 किलोमीटर के क्षेत्र में उच्च प्राथमिक विद्यालय नहीं है, यानी जहां वो रहती है वहां 3 किलोमीटर तक कोई स्कूल नहीं है, उसको इसमें एडमिशन दे सकते हैं। अगर पास में स्कूल है तो उसको वहां जाना चाहिए। तीसरे मॉडल के तहत कितने KGBV खोले गए? सैंतीस, एक सौ तिरसठ फर्स्ट मॉडल में, तीसरे में सैंतीस। KGBV कहाँ स्थापित किए गए हैं? उपरोक्त सभी क्षेत्रों में। शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े ब्लॉक में, महिला साक्षरता कम है वहाँ, अल्पसंख्यक है वहाँ। KGBV में अध्ययन सामग्री हेतु प्रति माह प्रत्येक बालिका को दिए जाते हैं पढ़ने के लिए कॉपी किताब के लिए पचास रुपये, और अनुरक्षण भत्ता देय है सात सौ पचास रुपये। ये अलग से भत्ता और मिलता है प्रति बालिका, मगर ये उसको नगद ऐसे नहीं मिलता, ये खाने खर्चे के लिए वहाँ रसोई मतलब उस कोष में जमा होते हैं। KGBV में एस टी डी आर यानी ये वो एफ डी है, तो के रूप में बालिकाओं के खातों में प्रति माह कितनी राशि? सौ रुपये। सौ रुपये वो खर्चे के लिए है ये सौ रुपये, जिसमें से पचास रुपये ये हो गए, पच्चीस पच्चीस अलग हो गए। KGBV की विद्यालय प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो अभिभावक होगा अध्यक्ष, जैसे एसएमसी में होता है।
KGBV का आशय क्या है? KGBV का आशय है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। कब प्रारंभ हुई? 2004 में। देखिए KGBV चार अक्षर है, 2004, और ये प्राइमरी के लिए थी इसलिए एसएसए में, फिर उच्च माध्यमिक हो गई तो रमसा में भी आ गई, तो दोनों आ जाएंगे इसमें। इसमें कितना आरक्षण है बीपीएल वालों के लिए? 25%। KGBV का सर्व शिक्षा अभियान से विलय किया गया अप्रैल 2007। KGBV योजना हेतु सत्य कथन है, पहला सत्य, दूसरा सत्य, तीसरा सत्य, चारों सत्य है। राजस्थान में कुल कितने KGBV? 200। अल्पसंख्यक कस्तूरबा गांधी 14। कस्तूरबा गांधी विद्यालय है एसएसए और रमसा द्वारा एनपीईजीएल योजना के तहत संचालित। तो मित्रों वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। कोई कन्फ्यूज़न हो, कोई त्रुटि रह गई हो तो भी कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर देना, अच्छा नहीं लगे अनलाइक कर देना, और कमेंट ज़रूर करना। अगला वीडियो लेके जल्दी प्रस्तुत होंगे, जैसे आरटी है या और जो टॉपिक है उन पे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।